नमस्कार, Mahake Hindi चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं सोहनलाल शर्मा। आज के इस वीडियो में प्रस्तुत है कक्षा 12 की पाठ्यपुस्तक आरोह से tulsidas जी द्वारा रचित दो कवित्त में से पहला कवित्त। इसका लयबद्ध पाठ और बहुत सरल शब्दों में इस कवित्त का भावार्थ। वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें और कमेंट कर बताएं कि कितना उपयोगी रहा आपके लिए ये वीडियो। तो लीजिए पेश है यह कवित्त। भावार्थ से पहले पूरे कवित्त का पाठ कर लेते हैं। किसबी किसान कुल बनिक भिखारी भाट, चाकर चपल नट चोर चार चेटकी, पेट को पढ़त गुण गढ़त चढ़त गिरी, अटत गहन गन अहन अखेट की, ऊंचे नीचे कर्म धर्म अधर्म करी, पेट ही को पचत बेचत बेटा बेट की, तुलसी बुझाई एक राम घन श्याम ही ते, आगी बड़ वागी ते बड़ी है आगी पेट की। गोस्वामी tulsidas जी आज से 500 साल पहले भारत भूमि पर आए। उन्होंने महान रामकथा रामचरितमानस की रचना की, साथ ही अपने आसपास का, अपने युग का भी वर्णन किया। उनके लिखे विभिन्न पदों से हम उनके समय का सच जान सकते हैं। ये जो कवित्त हम पढ़ रहे हैं, इसमें भी समाज की वास्तविकता छिपी हुई है। इस कवित्त में वे उस दौर की गरीबी, बेकारी, बेरोजगारी, भूखमरी का वर्णन करते हैं। वे कहते हैं कि पेट की आग यानी भूख सबसे बड़ी है, जो राम की कृपा से ही शांत हो सकती है। चलिए इसका शब्दशः भावार्थ समझते हैं। पंक्तियां हैं, किसबी किसान कुल बनिक भिखारी भाट, चाकर चपल नट चोर चार चेट की। तुलसी कहते हैं कि समाज का हर वर्ग, हर तबका अपने अपने काम में लगा हुआ है, जीवन यापन के लिए संघर्ष कर रहा है। किसबी यानी काम धंधा करने वाले मेहनतकश लोग, मजदूर, किसान कुल में जन्मे कृषक, बनिक यानी वणिक व्यापारी, भिखारी, भाट, भाट यानी राजाओं की स्तुति करने वाले चारण लोग, चाकरी करने वाले नौकर चाकर, चपल नट यानी चंचलता और गति से करतब दिखाने वाले नट अभिनेता, चोर, चार, चार यानी दूत, मैसेंजर, और चेटकी यानी कलाबाजियां दिखाने वाले कलाकार, बाजीगर, ये सभी अपना पेट पालने के लिए अपने अपने काम में लगे हुए हैं। फिर tulsidas जी लिखते हैं, पेट को पढ़त गुण गढ़त चढ़त गिरी, अटत गहन गन अहन अखेट की। लोग पेट की खातिर, पेट को पालने के लिए पढ़ रहे हैं, ज्ञान हासिल कर रहे हैं। गुण गढ़त अर्थात अपने गुणों को, अपने कौशल को, अपनी खूबियों को वो निरंतर बढ़ा रहे हैं। और चढ़त गिरी यानी पहाड़ जैसी चुनौतियों का सामना करने के लिए, पर्वतों के शिखर तक पहुंचने के लिए लोग खुद को तराश रहे हैं, खुद को काबिल बना रहे हैं। और उधर आखेटक यानी शिकारी गहन गन यानी घने जंगलों में अहन यानी दिन भर मारे मारे घूम रहे हैं, बस शिकार मिल जाए। अगली पंक्तियां हैं, ऊंचे नीचे करम धर्म अधर्म करी, पेट ही को पचत बेचत बेटा बेट की। समाज का एक असुंदर कुरूप चेहरा हमारे सामने लाते हुए tulsidas जी कहते हैं कि लोग पेट पालने के लिए, पेट की भूख शांत करने के लिए क्या-क्या नहीं करते हैं। वे धर्म अधर्म, नैतिकता अनैतिकता का विचार किए बिना हर ऊंचा नीचा काम कर डालते हैं। यहां तक कि अपना पेट भरने के लिए अपनी संतानों का सौदा कर लेते हैं, बेटे और बेटी को भी बेच डालते हैं। इससे दयनीय स्थिति और क्या हो सकती है। अगली और अंतिम पंक्तियां हैं कि तुलसी बुझाई एक राम घन श्याम ही ते, आगी बड़ वागी ते बड़ी है आगी पेट की। तुलसी कहते हैं कि पेट की ये आग यानी मनुष्य की ये भूख, ये साधारण नहीं है, यह तो बड़वागी ते बड़ी है, यानी समुद्र की आग से भी भयंकर, उससे भी बड़ी और प्रबल है। कैसे करें इसका मुकाबला, क्या समाधान है इसका? तो तुलसी रास्ता बताते हैं, सुझाते हैं और कहते हैं कि इस आग को घनश्याम यानी बादल रूपी राम के कृपा रूपी जल से ही बुझाया जा सकता है, शांत किया जा सकता है। संकट की घड़ी में भी हम राम को न भूलें। राम अवश्य ही हर विपदा की तरह इसका भी हरण कर लेंगे। आस्थावान रहें, राम रूपी बादल का कृपा जल अवश्य बरसेगा।
ऐसे ही उपयोगी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही लाइक व शेयर करना न भूलें। बने रहिए चैनल के साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।